हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और हैप्पी होंगे। तो आज मैं आप लोगों को घुमाऊंगी kalinjer का किला। kalinjer का किला यूपी में है, बांदा के पास में। तो मैं आज आप लोगों को यहाँ पे घुमाऊंगी, जितना हो सका है मैंने आप लोगों को यहाँ की घुमाने की कोशिश की हूँ। तो यहाँ पे हम लोग चढ़ रहे थे पहाड़, और पहाड़ के ऊपर आप देख रहे होंगे कि कम से कम एक किलोमीटर हमें ऐसे घूम घूम के ऊपर जाना पड़ता है। और यहाँ पे बोलते हैं बहुत अच्छा किला है, हम लोगों को बहुत अच्छा लगा। और हम थे और सेजल थी और मेरे हस्बैंड थे और इनके दो स्टाफ थे, वो लोग भी गए थे, क्योंकि अकेले जाना अच्छा नहीं लगता, घाटी वगैरह सब कुछ है ना, तो थोड़ा डर भी रहता है। और ये है एंट्री गेट, यहाँ से एंटर करते ही आपको सौ से डेढ़ सौ मीटर अंदर आपको टिकट लेना पड़ेगा। तो ये है टिकट घर, यहाँ पे देख रहे हो आप लोग, गार्ड लोग खड़े, सिक्योरिटी गार्ड भी। तो पच्चीस रुपये पर पर्सन टिकट लगती है। और यहाँ पे अब हम लोग अंदर जाएंगे क्योंकि टिकट ले लिए। बाइक के बिना आप नहीं घूम सकते क्योंकि बहुत बड़ा किला है और हर चीज़ अलग-अलग है, मंदिर अलग है और मकबरा अलग बना है और कुछ कब्र भी हैं। बाकी मुझे इतना नॉलेज तो नहीं था, मगर जितना मुझे पता है मैं आप लोगों को कोशिश करूँगी बताने की। तो यहाँ पे ये देखो, ये है सेजल, इनकी स्टाफ, मैं और ये थे। और मैंने उससे पूछ लिया था कि वीडियो बनाने में तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं, तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं लगी। और ये सब आप देख रहे हो ना, ये था मकबरा। यहाँ पे हम लौटने में आएंगे, घूमेंगे। ये छोटी-छोटी जगह थी, जो मेन बड़ी जगह है ना, वहाँ पहले मैं आप लोगों को लेके जाऊँगी, फिर रिटर्न आने में हम ये छोटी-छोटी सी जगह घूमेंगे। तो यहाँ आगे जा रहे थे भैया लोग, पीछे थे हम लोग। और ये भी एक मकबरा है किसी का छोटा सा, जहाँ मकबरे थे, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, वहाँ अंदर ना मैं गई ना सेजल, ये मुझे नहीं जाने दी। और जहाँ कब्र वगैरह थी वहाँ पे भी नहीं जाने दिए। कुछ लोग अफवाह फैलाते हैं कि यहाँ पे भूत है, बुरी शक्ति है ये तो, बाकी तो मैं सच बताऊँ मुझे कोई नॉलेज नहीं था इस चीज़ का। और ये आ गए हम लोग, सबसे पहले यहाँ पे घूमे थे। ये यहाँ पे बोलते हैं तालाब है बड़ा सा, इसमें पानी नहीं था और हम लोग बस नहीं थे, और भी लोग आए थे यहाँ पे घूमने के लिए। और जब हम यहाँ से लौट रहे थे ना, तब तो और पब्लिक आ गई थी। तो ये देखो आप लोग, यहाँ पे लिखा भी है kalinjer kila। और ये यहाँ पे बैठे थे पंडित जी, वो लगा रहे थे सबके माथे में टीका। तो यहाँ भगवान शिवलिंग की मूर्ति है, तो जिसको मतलब पैर पड़ना था पड़े, और सब आगे चले गए थे। बाकी हम लोग जूता वगैरह पहने थे तो वहाँ कोई नहीं गया था। तो ये देखो फर्स्ट किला ये है, और सारा मतलब बहुत चीज़ें टूटी हुई थी, बहुत चीज़ें अच्छी थी। ये सिंपल सा किला था, ये देखो एकदम सिंपल है, ज़्यादा कुछ भी नहीं था यहाँ पे। जो इसके बाद हम गए थे ना, आप लोग प्लीज़ वीडियो को कंटिन्यू पूरा देखना, आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छी लगेगी आगे चल के। और अच्छी। तो ये देखो आप लोग, और यहाँ से हम फिर नीचे गए। एक नीचे था मतलब पानी वगैरह भरा था, जिसको भी मतलब नहाना वगैरह हो तो यहाँ। और मैं वीडियो की स्पीड जानबूझ के बढ़ा दी, अगर नहीं बढ़ाती तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती, और लंबी हो जाती तो वीडियो कोई नहीं देखता है इस वजह से। तो ये देखो हम और सेजल यहाँ बैठे थे, तो मैंने आप लोगों को दिखाने की कोशिश की। तो यहाँ पे कोई कुंड वगैरह था छोटा सा, मगर वहाँ पानी नहीं था, इस वजह से हम लोग सीढ़ी नहीं उतरे फालतू में थकने के लिए। तो ये देखो आप लोग, अब यहाँ पे जो तालाब था ना, तो वहाँ पे हम लोग जाएंगे नीचे, कुछ फ़ोटो वगैरह लेना था इस वजह से। तो ये देखो आप लोग, बहुत ऊंचा था जहाँ हम खड़े थे ना, तो ये देखो आप खुद देख रहे हो। अब हम लोग जहाँ मैंने पहले दिखाया था, तो वहाँ घूम के आके हम लोग अब नीचे जा रहे हैं फ़ोटो के लिए। तो मैं सेजल अपना अलग ले रहे थे, वो लोग अलग ले रहे थे, क्योंकि उनके साथ अच्छा नहीं लगता। और मैं ये मेरे साथ आई थी ना, तो और हम लोगों को मज़ा भी बहुत आया यहाँ घूमने में। लोग बोल रहे थे ये अच्छा किला नहीं है, मगर मुझे बहुत अच्छा लगा। और लोग बोलते हैं कि यहाँ समुद्र मंथ के समय में जब विष निकला था बोलते हैं, तो उस विष से दुनिया को बचाने के लिए भगवान शिव जी ने विष को पी के इस पर्वत में आ गए थे। तो इस वजह से यहाँ पे नीलकंठ महादेव जी का मंदिर है। तो यहाँ हम अब जाएंगे ना नीचे, तो वहाँ पे मैं आप लोगों को मंदिर दिखाऊंगी। और जो भगवान शिव जी की मूरत है ना, वो बहुत बड़ी और बहुत अच्छी है, आप लोग देखना आगे। और जो मेन चीज़ है ना किले का, ये है, यहाँ से पूरा kalinjar दिखता है और बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ से अभी हम नीचे उतरेंगे और सच में हालत ख़राब हो गई थी चढ़ने उतरने में। तो यहाँ दीवार में ना शिल्प कला थी, मतलब जो पत्थर से कलाकारी की जाती है ना वो, और बहुत ढेर सारे बंदर भी थे। अगर आप फ़ोन वोन बाहर निकालो तो ये छीन ले रहे थे, और आपके हाथ में नारियल वगैरह हो तो ये तो बिल्कुल नहीं छोड़ रहे थे, बहुत लोगों को परेशान भी कर रहे थे। तो अब हम फटाफट से नीचे उतर जाएंगे और बहुत ऊंचा है, आप कभी जाओ गर्मी के दिन में तो आपकी हालत समझ लो ख़राब होनी ही है, क्योंकि हम इतनी ठंड में गए थे ना, तो फिर हम लोगों को जैकेट वगैरह उतारना पड़ा था, बहुत ज़्यादा गर्मी लगने लगी थी। और यहाँ पे आया था स्कूल का टूर भी, तो हम गोल गोल है यहाँ पे नीचे उतरने का, तो नीचे उतर जाएंगे। और यहाँ पे बहुत अच्छी सेफ्टी भी है कि कोई गिर नहीं सकता। तो वहाँ पे भैया खिला रहे थे बंदर को खाना, वो नहीं खा रहा था। यहाँ पे ये और स्टाफ आगे उतर गए, मैं और सेजल उतर रहे क्योंकि मुझे वीडियो लेना था, इस वजह से मैं आराम आराम से उतर रही थी और वीडियो की स्पीड ज़्यादा है। तो ये है। और ये शायद से हनुमान जी की मंदिर थी फर्स्ट में। फिर हम यहाँ से नीचे उतरेंगे और ये पहाड़ से पानी आ रहा था, तो वो मैंने आप लोगों को दिखाने की कोशिश की। तो ये देखो आप लोग मेरे पीछे का व्यू। अभी हम लोगों को और नीचे उतरना है और सच में बहुत बड़ा किला है। आप कभी भी यहाँ आसपास के हो तो ज़रूर आना घूमने, बहुत अच्छा लगता है। अब ये देखो शिल्पकला भी कितनी अच्छी अच्छी है। अंदर वहाँ पे शिवलिंग था और मैं भैया से बोल रही थी कि आप नीचे चले जाओ, तो वो नहीं गए क्योंकि जूता वगैरह पहने थे इस वजह से। तो यहाँ पे हम लोग आ गए हैं नीचे जो मेन है और ये है विष्णु भगवान की मूर्ति जिनको मतलब जिनको तोड़ दिया गया था। मुझे बाकी कोई नॉलेज नहीं किसने तोड़ा था, कैसे क्या हुआ था। तो ये है विष्णु भगवान की। यह मुझे भी नहीं पता था, मगर प्रिंस भैया थे, उन्होंने बताया था। और यहाँ पे भी अंदर छोटी छोटी सी शिल्प कला रखी हुई थी, टूटी हुई सी। कोई भगवान थे और कोई ऐसे मतलब ढोल बजा रहा, कोई डमरू बजा रहा था। तो ये सारी अंदर शिल्प कला रखी हुई थी, आप लोग ये देखो। और गणेश भगवान की मूर्ति थी, काली जी की मूर्ति थी और ऐसे भी थे और कोई ढोलक बजा रहे थे, कोई मतलब गाँव बसा है उस चीज़ों की है और सच में कलाकारी बहुत अच्छी थी। तो आप लोगों को किला कैसा लगा है कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना है। हो सके तो अगर आप पहले कहीं घूमने जाने वाले हो तो वीडियो देख लें कि आप लोगों को नॉलेज हो जाए। यहाँ अंदर है मंदिर, तो यहाँ पे नीलकंठ महादेव की मंदिर है अंदर। तो ये देखो आप लोग, अब यहाँ पे मैं शूट नहीं कर पा रही थी कि बहुत ढेर सारे बंदर थे, वो सबको मोबाइल छीन रहे थे और यहाँ पे नारियल वगैरह फोड़ रहे थे ना, जो भैया लोग आए थे और लोग, तो उनके कारण यहाँ पे वीडियो बनाना मुश्किल हो रहा था क्योंकि बंदर परेशान कर रहे थे। तो ये है यहाँ का व्यू, अभी आप लोगों को अंदर का दिखाते हैं। तो ये देखो नीलकंठ महादेव जी का ये अंदर मंदिर है और बंदर होने के कारण सीधल बाहर आ गई थी, वो नहीं सूट कर पाई थी। और यहाँ की कलाकारी जो की गई है ना वो बहुत प्यारी और बहुत अच्छी थी सच में। और पानी वगैरह यहाँ पे भरा था। अब मेन चीज़ आप लोग यहाँ पे देखना कि महादेव जी की कितनी बड़ी मूरत है, अच्छी बड़ी और अच्छी खासी। और ये बुद्ध महाराज जी की मतलब मूर्ति थी, आधी टूट चुकी है, आधी बची हुई है। तो यहाँ से हम जाएंगे अब नीचे और आप ये देखो आप लोगों को शिव भगवान की बहुत बड़ी सी बनी थी, कम से कम अच्छी लंबी चौड़ी थी, बहुत अच्छी लग रही थी देखने में। और यहाँ पे किले में अगर बहुत अच्छे से साफ़ सफाई कर दी जाए तो बहुत पब्लिक आएगी घूमने के लिए। तो ये देखो आप लोग कैसी लगी मूर्ति ये बताना। और साइड में काली माता की भी मूर्ति थी, तो ये चढ़ के दीवार में है ना सूट कर दिए थे। यहाँ पे सेजल फ़ोटो खिंचा रही थी। और ये देखो आप लोग, बहुत मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पे घूमने में। और टिकट भी ज़्यादा नहीं है, आप पास के हो तो आप बाइक से भी आराम से जा सकते हो। और जस्ट बाजू में देखो कालिका कालिका माता की भी मूर्त है। तो ये है पूरा यहाँ का व्यू, आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ ज़रूर बताना। तो यहाँ से अब हम जाएंगे वापस। इसके बाद जो घूमने की जगह है वो भी देखिएगा आप लोग, वो भी बहुत अच्छी हैं। तो यहाँ पे जल्दी जल्दी से हम ऊपर चढ़ जाएंगे। और ये है बाहर, जब हम गेट से निकलते हैं तब का। तो ये सब लोग पत्थर जमा रहे थे, बोलते हैं इस पत्थर को जितने अच्छे से जमाया जाए तो फ्यूचर में आपका घर उसी तरीके से बनता है। तो ये आ गए हम लोग दूसरी जगह पे, थोड़ी दूर पे था। और आप बिना बाइक के पैदल यहाँ नहीं घूम सकते, अगर आपके पास कुछ मतलब बाइक कार है तभी आप यहाँ घूम सकते हो। तो यहाँ का भी व्यू बहुत अच्छा था। फिर हम लोग यहाँ से साइड से ऊपर भी गए। ये टू फ्लोर में था तो अच्छा लगा हम लोगों को। और किले के अंदर साफ़ सफाई थी, मगर बाहर जो गार्डन वगैरह वहाँ कुछ भी साफ़ सफाई नहीं थी। यहाँ खाने पीने का भी आपको कुछ नहीं मिलेगा, आपको खुद से लेके आना पड़ेगा। सिर्फ पीने का एक ही जगह पानी था। तो ये देखो आप लोग यहाँ का व्यू, और यहाँ से हम लोग ऊपर चढ़ गए थे। यहाँ पे भी बहुत अच्छा लगा था घूमने में। तो मैं थी और सेजल ऊपर गए थे, ये नहीं गए थे ऊपर। तो आप हम लोगों की आगे मस्ती देखना। और पता है मुझे ये सुनने में आया कि यहाँ पे ज़िंदा इंसान को गाड़ दिए थे, तो मुझे नहीं पता कि ये सच में भूतहा किला है कि नहीं है। तो ये देखो यहाँ पे भैया बैठे फ़ोटो खिंचा रहे थे, तो ये गए थे अंदर। और यहाँ ऊपर हम लोग चढ़ गए थे, मैं और सेजल चले गए थे ऊपर। फिर मैं नीचे आ गई थी, वीडियो वगैरह बनाए थे, यहाँ सब फ़ोटो खींच रहे थे। तो यहाँ पे हम लोग को अच्छा लगा। और मैं चित्तौड़ का भी किला घूमी हूँ और एक दो किले और घूमी, वहाँ पे भी अच्छा लगा। उस टाइम मैं वीडियो वगैरह नहीं बनाती थी। शायद अब हम लोग कभी भी ओरछा जाएंगे ना तो वहाँ पे आप लोगों को वहाँ का भी व्यू दिखाऊंगी। तो ये आप देख रहे होंगे मैं और सेजल ऊपर हैं, ये वीडियो क्लिप ले रहे थे और भैया की फ़ोटो भी ले रहे थे। ऊपर हम लोग भी फ़ोटो क्लिक कर रहे थे। तो ये वाले जगह भी बहुत अच्छी लगी। ये दूसरे भैया हैं स्टाफ के। तो हम लोग सिर्फ गए थे पांच लोग। तो सबसे ज़्यादा खूबसूरत मुझे ये प्लेस लगा था। यहाँ पे फ़ोटो सेशन भी बहुत अच्छे से हो रही थी, व्यू भी आ रहा था। तो यहाँ घूम के आए हैं। और जहाँ मैं इससे पहले गई थी ना, ये वहीं का व्यू है। तो आप लोगों को कैसा लगा है तो बताना आप लोग। तो यहाँ पे और लोग भी थे, जब हम लोग आए तो वो लोग चले गए थे, कपल्स थे वो लोग। तो हम लोग जब गए हैं ना तो वो यहाँ से हट गए थे। तो ये देखो, ये जहाँ मैं इससे पहले गई थी वो थी बिहारी टेम्पल। ये है लास्ट जगह, तो यहाँ पे भी जाएंगे। थोड़ा बहुत फ़ोटो ली थी मैं, मेरी और इनकी थी यहाँ की फ़ोटो, और कुछ सेजल की भी थी। और हम लोग यहाँ बोले थे कि काश जीन्स पहन के नहीं आते, कोई अनारकली वगैरह कुछ पहन के आते तो यहाँ पे वीडियो बनाने में अच्छा लगता। तो यहाँ पे मैं सेजल की पिक ले लूँगी, फिर जाएंगे अंदर। तो आप लोग ब्लॉग ब्लॉग एंजॉय करिए। मिलती हूँ मैं थोड़ी देर बाद।
तो फ्रेंड यहाँ पे मैंने एक प्यारी सी क्लिप ली, यहाँ पे दो तीन बंदर थे, वो आ, साथ में खेल रहे थे और ये लास्ट सेक्शन था किले का और जहाँ पे ये मेन है ना, जहाँ से पूरी रोड वगैरह दिखती है तो यहाँ पे ताला लगा था कि जिससे कि कोई यहाँ साइड ना जाए, क्योंकि फैमिली वाले लोग भी आते हैं ना तो डर रहता है कि एक्सीडेंट वगैरह मतलब कोई गिर नहीं जाए नीचे। तो यहाँ पे ये देखो आप दो बंदरों को, अब हम लोग चल दिए हैं वापस से घर। आप देख सकते हो सामने किला कितना बड़ा सा है। तो मैंने घर जाते वक्त ये क्लिप ले ली थी। ये किला बहुत ज़्यादा बड़ा और एकदम पहाड़ में है। तो आज का ब्लॉग बस यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना।